एवरीवन, स्वागत है आपका आर के क्लासेस में। आज जो है हम लोग फिर से एक सिंपल सा एक statistics का क्वेश्चन को सॉल्व करने की कोशिश करेंगे। आप बने रहें, आने वाले टाइम में जो है हम और अच्छे अच्छे क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। अभी पूरा पूरा क्लास जो है कुछ टाइम के लिए बिल्कुल बेसिक रहेगा, क्योंकि जब हम बेसिक को सीख लेंगे तो बड़ा क्वेश्चन को सॉल्व करने में इसी बेसिक का यूज होगा, तो वो उस समय हमको थोड़ा सा आसानी होगा। इसलिए आप बने रहें, आपको अच्छे अच्छे क्वेश्चन भी कराए जाएंगे, प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन भी कराए जाएंगे। तो यहाँ पे जो है हम लोग सीखेंगे बिल्कुल इजी से एडवांस लेवल तक, और हमारा कोशिश रहेगा कि हम जो है बहत्तर में कम से कम सिक्सटी फाइव या सेवेंटी या हो सके तो seventy by seventy two by seventy two marks लाएँ। इसमें ये बहुत ही मायने रखता है ये वाला पोर्शन bpsc के एग्ज़ाम के में। चलिए आप लोग प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें। चलिए आज का क्वेश्चन को हम लोग स्टार्ट करते हैं। तो हमारा क्वेश्चन है, पहले पढ़ते हैं इस क्वेश्चन को, फिर देखते हैं क्या होता है। कहता है कि छः अलग-अलग शहरों में रहने वाले लोगों की संख्या जो है वो हज़ार में दिया गया है। शहर जो है आपका P Q R S T U के बारे में बात हो रहा है यहाँ पे, ठीक है। कैलकुलेशन आप खुद करिएगा, कैलकुलेशन को मैं नहीं करने वाला हूँ, आप सिर्फ कॉन्सेप्ट को समझें। जैसे कहता है कि लोगों की कुल संख्या यहाँ हज़ार में दिया हुआ है। जैसे पी में जो है, पी में बोलता है, पी में बोलता है कि मतलब हो रहा है कि forty eight point three five, ये कहता है कि हज़ार में है। देखिए इसका मतलब होता है फोर एट थ्री फाइव जीरो, इतना हो गया। मतलब कैसे क्या करें, देखिए फोर एट थ्री फाइव और ये कहता है एक हज़ार में है। ओके, जैसे इसको यहाँ से हटाएंगे तो यहाँ पे लगाएंगे दो जीरो और ये इससे यह कैंसिल हो जाएगा, तो मेरे पास हो जाएगा four eight three five zero. Okay, ये समझ में आ गया कि four point eight three five को हम बोल सकते हैं four eight three five zero, three two one six zero, five four two zero zero, four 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 two zero, six five two five zero and five six eight zero. इसका मतलब यही हो गया। अगर आपके पास पॉइंट में दिया रहेगा तो अगर मान लो इतना ये लाखों में होता है तो लाख से यहाँ पे गुना करते और फिर यहाँ से इस पॉइंट हटाने के बाद दो जीरो को लगाते और सॉल्व करते, तो वहाँ से वो हमको लाख में से में पॉपुलेशन मिल जाता है। चलिए इस प्रकार से ये कॉन्सेप्ट को आपको समझ में आ गया। यहाँ पे एक चीज़ और दिया हुआ है कि प्रतिशत में दिया हुआ है कि पुरुष जो है, जैसे पी शहर में थर्टी एट परसेंट, अड़तीस परसेंट पुरुष है, छत्तीस परसेंट महिलाएँ हैं और छब्बीस परसेंट बच्चे हैं। उसी प्रकार से एक डाटा, एक बॉक्स दिया हुआ है जिसमें कुछ न कुछ हमको जानकारी मिलता है। इसी जानकारी को हम लोग यूज करते हुए इस क्वेश्चन का आंसर देने की कोशिश करेंगे। चलिए पहला क्वेश्चन को जैसे ही हम लोग देखते हैं तो आपको समझ में आ, आता है। इसमें लिखा हुआ है, थोड़ा सा इसको क्लीन करते हैं। इसमें लिखा हुआ है कि शहर में बच्चों की संख्या न्यूनतम है, मतलब मिनिमम के बारे में बात करता है, कौन सा शहर है जिसमें बच्चों की संख्या मिनिमम है। जैसे हम पी शहर निकालेंगे तो पी शहर में टोटल लोग कितने हैं, तो आप बोलेंगे four eight three five zero. इस फोर एट थ्री फाइव जीरो में ट्वेंटी सिक्स परसेंट जो है वो बच्चे हैं, तो फोर एट थ्री फाइव में ट्वेंटी सिक्स परसेंट निकालेंगे। जैसे ही इसको सॉल्व करेंगे तो आपके पास इसका आंसर हो जाएगा वन टू फाइव सेवन वन। तो आप कह सकते हैं यहाँ पे बच्चों जो है वह है one two five seven one. Okay, Q शहर के बारे में बात करेंगे तो क्यू शहर में कितना है, थ्री टू वन सिक्स है, यानी कह सकते हैं three two one six zero हो जाएगा, और इंटू इसमें ट्वेंटी फाइव परसेंट बच्चे हैं। तो यहाँ जैसे ही इसको सॉल्व करेंगे तो ये आंसर आपका हो जाएगा एट जीरो फोर जीरो। ओके, उसी प्रकार आर शहर के बारे में बात करेंगे तो ये फोर फाइव फोर टू जीरो, और इसमें बच्चों की प्रतिशत जो है वो ट्वेंटी टू है, बाई हंड्रेड कर देंगे। जैसे ही इसको सॉल्व करेंगे वन वन नाइन टू फोर हो जाएगा। तो यहाँ पे कहेंगे वन वन नाइन टू फोर। उसी प्रकार एस के बारे में जैसे बात करेंगे, एस में देखिए आपके पास लोगों की संख्या है फोर फोर टू जीरो और बच्चा जो है यहाँ पे बीस परसेंट है, है ना, तो बोल सकते हैं एट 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 फोर, ठीक है। इसी प्रकार टी शहर में देखेंगे तो six five two five zero और यहाँ पे बच्चों की प्रतिशत जो है वो अठारह प्रतिशत है। जैसे ही इसको सॉल्व करेंगे वन वन सेवन फोर फाइव हो जाएगा। चलिए इसका मतलब हो गया एट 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 फोर और इसका मतलब हो गया वन वन सेवन फोर फाइव, ठीक है। लास्ट वन जो है शहर यू है, जहाँ पे लोगों की संख्या है फाइव सिक्स एट जीरो और जीरो और इंटू कर देंगे ट्वेंटी टू, क्योंकि ट्वेंटी बाईस परसेंट जो है बच्चे हैं। जैसे ही इसको सॉल्व करेंगे वन टू फोर नाइन सिक्स, तो हम कह सकते हैं वन टू फोर नाइन सिक्स। तो ये जो आया ये बच्चों की संख्या आया, मतलब अड़तालीस हज़ार तीन सौ पाँच में जो है बारह हज़ार पाँच सौ इकहत्तर बच्चे हैं। इसका कहने का मतलब यही हुआ ये छप्पन हज़ार आठ सौ में जो है बारह हज़ार चार सौ छियानवे बच्चे हैं। क्वेश्चन था न्यूनतम कहाँ पे है, तो आपको मालूम चल रहा होगा इस सब में सबसे छोटा जो है ये आठ हज़ार चालीस, ये सबसे न्यूनतम संख्या है बच्चों का। तो हम कह सकते हैं क्यू शहर में बच्चों की संख्या न्यूनतम है। तो इस प्रकार जो है क्वेश्चन नंबर ए को जो है हम लोग आसानी से सॉल्व कर लिए। चलिए क्वेश्चन नंबर टू को देखने की कोशिश करते हैं और इसे बनाने की भी कोशिश करते हैं, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर टू जो बोलता है, कहता है सभी शहरों में मिलाकर पुरुषों की औसत संख्या क्या है, ठीक है। मतलब आपको तो पहले जैसे हम बच्चों की संख्या निकाले उसी प्रकार आपको जो है पुरुषों की संख्या निकालना आना चाहिए। देखिए पुरुषों की संख्या हम आसानी से निकाल पाएंगे जैसे बच्चों को निकाले हैं तो हम कह सकते हैं। अच्छा औसत के बारे में बात करेंगे तो सबको हम ऐड करेंगे, जितना ही पुरुष होगा हर शहर में उसको ऐड करेंगे और डिवाइड करेंगे एक दो तीन चार पाँच छः से, ठीक है। तो इसके बनाने का दो तरीका है, या तो आप अलग अलग निकाल लीजिए पी शहर में पुरुषों की संख्या, क्यू शहर में, फिर सबको जोड़ दीजिए और उसको जो है आप डिवाइड कर दीजिए कितने से, सिक्स से। या तो आप एक साथ भी कर सकते हैं, जैसे आप कह सकते हैं बी नंबर क्वेश्चन को सॉल्व करें तो आप कह सकते हैं कि four eight three five zero, इसमें पुरुषों की संख्या कितना प्रतिशत कितना है, अड़तीस प्रतिशत है, अब बराबर कर देंगे हंड्रेड। उसी प्रकार पी हो गया, क्यू में कहेंगे three two one six zero, इसमें जो है फोर्टी फाइव परसेंट पुरुष है, बाय हंड्रेड कर देंगे, प्लस कर देंगे इसमें five four two zero into जो फोर्टी सेवन है बाई हंड्रेड कर देंगे, प्लस कर देंगे फोर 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 टू जीरो और इंटू कर देंगे थर्टी फाइव बाई हंड्रेड कर देंगे, plus six five two five zero, इसमें फिफ्टी फोर परसेंट जो है पुरुष है, इंटू हंड्रेड कर देंगे, प्लस जो है फाइव सिक्स एट जीरो और जीरो और इसमें जो है फिफ्टी थ्री परसेंट पुरुष है, बाय हंड्रेड कर देंगे। जैसे ही सॉल्व करेंगे, इस सबको सॉल्व करने के बाद आपको डिवाइड कितना करना पड़ेगा, डिवाइड करना पड़ेगा सिक्स से। तो जैसे ही आप इस सबको ऐड करिएगा तो हम बता देते हैं इसको सॉल्व करने के बाद आपका जो सॉल्यूशन होगा, थोड़ा सा कैलकुलेशन है इसमें, लेकिन क्या करेंगे, करना तो पड़ेगा ही। तो जैसे ही सबको ऐड करेंगे तो one three nine two zero five आ जाएगा। तो एवरेज बांधने के बाद में औसत निकालने के बारे में बात कर रहा है, तो one three nine two zero five by कर देंगे सिक्स, तो ये है मेरा आंसर हो जाएगा two three two double zero point eight three three. इस प्रकार से बी नंबर क्वेश्चन को भी है हम लोग आसानी से कर लिए। ओके, तो ए हो गया, बी हो गया। चलिए सी नंबर क्वेश्चन देखने की कोशिश करते हैं। सी नंबर क्या कहता है, सी नंबर कहता है कि शहर आर में महिलाओं का, शहर टी में महिलाओं का संख्या का अनुपात क्या है। देखिए शहर आर, शहर आर में लोग कितने हैं, लोगों की संख्या है आपके पास four five four two zero zero और महिलाएं कितना परसेंट है, थर्टी वन परसेंट। अब बाई कर देंगे हंड्रेड। हमसे पूछा है अनुपात, तो हम अनुपात निकाल लेंगे। तो उसे किसका, टी शहर का। टी में देखिए लोगों की संख्या कितना है, six five two five zero और इस शहर में महिलाएं जो है वो है आपके पास ट्वेंटी एट परसेंट।
यहाँ पे डिवाइड कर देंगे, यही रेशियो निकाल देंगे। जैसे ही इसको काटेंगे, मतलब कैंसिल आउट करेंगे, तो आपके पास इसका जो आंसर हो जाएगा, आप निकाल के देखिएगा फोर एट जीरो वन अनुपात नाइन वन थ्री फाइव। ओके, समझ में आ गया आपको कैसे निकालना है? बिल्कुल इजी क्वेश्चन है, इजी से ही हम धीरे टफ की ओर जाएंगे। इस प्रकार क्वेश्चन सी को भी हम लोगों ने सॉल्व कर लिए। क्वेश्चन नंबर डी के बारे में बात करते हैं, चलिए साफ करते हैं थोड़ा सा इसको हम। क्वेश्चन नंबर डी को आप पढ़ेंगे आसानी से तो कहता है शहर यू के लोगों की कुल संख्या, शहरों के सभी शहरों सभी शहरों के लोगों की कुल संख्या का, का लगभग कितना प्रतिशत है। देखिए शहर यू, यहाँ पे आपको यू दिख रहा है, इसका कुल संख्या कितना हो जाएगा five six eight zero zero. Okay, और अगर इसके और क्या कहते हैं देखिए सभी शहरों के लोगों की संख्या, सभी शहर यानी सबको अगर हम ऐड कर देंगे, इस सबको अगर हम ऐड कर देंगे है ना, तो इस वैल्यू को जैसे ही हम ऐड करेंगे, कैसा कैसे ऐड करेंगे देखिए forty eight point three five, thirty two point one six है ना, तो इसको जैसे ही ऐड करेंगे तो वैल्यू मेरे पास आ जाएगा थ्री जीरो वन पॉइंट वन। तो आइए कहे थे इसको हम लिख सकते हैं three zero one one eight zero. और हमको निकालने के लिए बोलता है सभी की कुल संख्या का लगभग कितना प्रतिशत है, तो यू में जो शहरों की संख्या ये है और टोटल शहर में निकाले हम लोग three zero one one eight zero. Okay, और निकालने के लिए बोल रहा है हमको प्रतिशत, तो हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये हो जाएगा एटीन पॉइंट एट फाइव प्रतिशत। तो इसको जो है हम अप्रोक्सीमेट में नाइन्टी परसेंट लिख के भी काम कर लेंगे। अब यहाँ तक भी लिखेंगे तो आपका आंसर बिल्कुल सही होगा, कटने का इसमें कोई भी गुंजाइश नहीं है। चलिए ये क्वेश्चन भी हो गया। ई नंबर क्वेश्चन देखते हैं, यानी क्वेश्चन नंबर फाइव को देखते हैं, इसमें क्या कहता है। चलिए क्वेश्चन नंबर ई कहता है कि शहर एस की महिलाओं की संख्या, शहर एस की महिलाओं की संख्या, देखिए शहर एस, एस ये है, इसमें टोटल है फोर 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 टू जीरो, और इसमें महिलाएं कितना है, महिलाएं आपका फोर्टी फाइव परसेंट, तो कर देंगे फोर्टी फाइव परसेंट। तो इसको सॉल्व करेंगे तो one nine nine eight nine हो जाएगा। शहर पी की उनकी संख्या का कितना प्रतिशत है, शहर पी, ओके देखिए शहर पी कहाँ है, यहाँ पे शहर पी में टोटल कितना है four eight three five zero, okay, और इस शहर पी में उनकी संख्या का कितना प्रतिशत है, तो इसमें देखिए महिला कितना है थर्टी सिक्स है, तो थर्टी सिक्स से मल्टीप्लाई करेंगे तो यहाँ जैसे ही इसको सॉल्व करेंगे तो मेरा वैल्यू हो जाएगा one seven four zero six. Okay, देखिए कंपेयर कितने किसे का तुलना करना कर रहा है हमको शहर पी से, तो ये वैल्यू नीचे आएगा तो हम कह सकते हैं प्रतिशत निकालने के लिए हम कह सकते हैं वन नाइन नाइन एट नाइन, जिससे हम लोग कंपेयर करते हैं तो इसे तुलना करते हैं वो हमेशा नीचे आएगा। तो यहाँ करेंगे इंटू और यहाँ कर देंगे हंड्रेड से। तो जैसे ही इसको सॉल्व करेंगे तो one one four point eight four percent हो जाएगा। इस प्रकार जो है हम लोग ने पांचों क्वेश्चन को सॉल्व किए। इसमें क्वेश्चन जो है कुछ कुछ परसेंट पे था, कहीं पे औसत पे था। तो आप इसी क्वेश्चन को जो है जब भी एग्जाम में बनाएं तो आप जो है इसको एक बॉक्स पहले बना लें, तो आपको क्या होगा, कैलकुलेशन करते समय लास्ट में जब आप क्वेश्चन को सॉल्व करिएगा तो आपको आसानी होगा। मतलब आप क्या करें, उसमें बच्चों की संख्या को निकाल लें, है ना, सब शहर में बच्चों की संख्या निकाल लें, सब शहर में महिलाओं की संख्या निकाल लें, ओके, सब शहरों में पुरुष की संख्या निकाल लें, है ना, कुल कुल जितना भी है लोगों की संख्या वो निकाल लें। इस प्रकार से जब हम क्वेश्चन को बनाएंगे तो डायरेक्ट उस बॉक्स से नंबर को उठा के हम लोग सॉल्व कर लेंगे और हमारा क्वेश्चन जो आसानी से बिल्कुल सही सही बन जाएगा। तो बॉक्स बनाना ही पड़ेगा आपको, ठीक है। चलिए मिलते हैं आपको नेक्स्ट क्लास में, यानी कल। तब तक के लिए धन्यवाद।